मुंबाई महारास्ट्रा से और इन्होंने अपने बारे में सवाल पूछा है पर शुरू करने से पहले आप लोगों को बताओ रभी वार के सवाल अवश्य ही कमेंट में लिखे अपनी कुंडली से भी अगर हो सके तो अवश्य लिखा करिए और रभी वार के शाम का कारिक्रम जो आठ बजे जाता है उसे अवश्य देख लिजे फ्री कुंडली विश्लेशन जो मैं करता हूँ बिशलेशन जन्मकुंडली का इस कारिक्रम के नदरगत वो सुबह में करता हूँ मतलब सुबह में रवीवार को जाता है वो 10 वजे से 11 वजे के बीच में हूँ शुरू करते हैं हाज का कारिक्रम कहीं नहीं जाना है बिल्कुल बनके रहिएगा कारिक्रम के आरव में मैं सबसे पहले आपको बता दूँ मनुस्मृति की बात भगवान मनुने मनुस्मृति में बिभिन वर्णों के लिए बिभिन कर्म बताएं जैसे ब्रामणों के लिए अध्यायन अध्यापन दान लेना दान देना यजन याजन करना ये ब्रामणों के 6 कर्म हैं, उसी तरीके से छत्रियों के लिए 5 कर्म बताएं हैं, प्रजा का पालन, दान देना, अध्येन करना, और यग्याधिका करते करना, और 5 वश्यों में अना सकती, ये 5 कर्म छत्रिय के हैं, वैश्यों के लिए वगवाण ने बड़ा सुन्दर स्लोक लिखा है पशुनाम रक्षडम दानम इध्या अध्ययन मेवच वणिक पथम पथम कुसीदमच वश्यस्य कृश्य मेवच पस्वों की सुरक्षा अध्ययन दान और व्यापार का काम करना लिखा है ना वनिक पथम, कुसी दमच, ब्याज सटा आदी का काम भी कर सकते हैं और कृशी का काम करना ये इतने कर्म वैश्यों के लिए निरधारित किये गए हैं मतलब वैश्य ये काम कर सकते हैं अध्यायन पर अध्यापन नहीं दान देना पर दान लेना नहीं उसके बाद कृशी, गो परक्षा, वाणिज, पशुपालन वगेरा और जो जुवा सटा धन का जो बिन्मे होता है या धन बढ़ा करके देना बढ़ा करके लेना ब्याज पेश, सूध पे ऐसा काम बैश्य कर सकता है ये काम ब्रामण और ये काम छत्रिय नहीं कर सकते हैं अब समझने वाली बात है क कि इसमें दोहन कहां से हुआ मध्यकाल के बाद या मध्यकाल के एक समय आप विचार कर सकते हैं कि इतने वर्णों में जो सबसे सरवादिक जो कमजोरी आई है वो मध्यकाल के इतिहास में आई है मध्यकाल के इतिहास में आप उससे और भी पीछे जाएंगे तो उसका अतिक जब बहुत पीछे जाएंगे तो जब भगवान संक्राचारी के समय पे जाएंगे उस समय भी ये बात लागू होती थी लोग धर्म सास्त्रों को समझते थे मानते थे और उसका पालन करते थे भगवान रामानुजाचारी के समय पे जब आप जाएंगे जब आप जाएंगे ऐसे आदी आदी पुरुष के संपर्क में जब जाएंगे, पीछे जाएंगे, तब आपको पता चलेगा कि किस तरीके से विभिन वरणों ने अपने अपने करतब्यों का संपूर्णतया, पूर्णतया तो नहीं, पर ये चुकी कल्यूग है, इस वज़ा से उन्होंने फिर भ ऐसा कहा है, शुरू करते हैं, अब आपको मैं आपके विशयपे लेकियाता हूँ, सबसे पहले यहां तुला लगन की कुंडली है, लगन के अधिपती का चतुर्थ में बैठना ही बहुत अच्छा होगा, पर यहां सुर्य बुद्ध शुक्र बैठे हैं, ये मैंने हैं पंचांग से मिला देता हूँ, आप लोगों को भी अपनी कुंडली देखने से पहले अपने पंचांग का ध्यन करना चाहिए, इनका जन्म उत्रायन में हुआ है, इस वज़ा से दशंभाव और सुर्य ठीक ठाक हो जाएंगे, पर यहां सुर्य बैठेंगे तो ब्यक्ति के बहुत बिलंब से होगा, पर हो जाएगा, शुक लपक्ष के अस्तमी तिति के चंद्रमा, बड़े ही व्यक्ति को मन से इस्थित, शांत, जगडालू नहीं, शांती, प्रसंद, और बड़ा ही कोमल विचार वाला बना देते हैं, बड़ा ही व्यवस्थित बना देते हैं, व अस्तमी तिति के सोमवार के चंद्रमे होने से व्यक्ति में शांती प्रिये नहीं जगडालू और नहीं बेचैन मन का, अब ये अपनी समस्या को अपने आप में ही सिमित रखना चाहें, या कई बार वो दूसरों के दुखों को देख करके बड़ा ही द्रवित और बड़ा ह परिशान हो जाए, पर अपनी समस्या तुरंत भोल जाए, ऐसा, और सोमवार को जन्मे होने से जगडालू नहीं, प्रेवी किसमका होता है, साध्य योग और अश्वनी नक्षत्र में जन्मे होने से पठन-पाठन का काम बहुत अच्छे तरीके से व्यक्ति कर सकता है, पढ राम से कर सकता है, ब्यवसाय, पढ़ने-पढ़ाने का, कोचिंग आदी, जो किसी को ज्यान देने का हो जाए, या किसी भी ब्यापार में दो लोग मिल करके बहुत अच्छे तरीके से काम कर सकते हैं, जो कोई भी काम इनको दिया जाता है, निश्चित रुप से अपनी बु पूरी और प्राप्त करने की पूरी कोशिश करता है, देवगण के होने के कारण ब्यक्ति जगडालू नहीं है, शुद्ध है, शाम्त है, इस्थिर है, गंभीर है, और धर्मसास्त्र में विश्वास करने वाला, बढ़ों का आदर करने वाला, साथ ससुर के साथ सामन जस्य बनाने वाला, सब के साथ बड़ा ही सीधे मन का होता है, ऐसा मैं कर सकता हूँ, बैलन्स बनाने में व्यक्ति की, आदी उम्र व्यक्ति की निकल जाती है, यहां गुरु राहू के साथ नहीं होते, तो और भी अच्छी बात होती, इस वज़ा से व्यक्ति के जीवन में कई ब बहुत अच्छे से बिश्वास नहीं करते, ऐसा भी संभव है, और जो जीवन का संपूर्ण छेत्र होता है, वो थोड़ा संकुचित हुआ सा रहता है, इस वज़ा से भगवान की कृपा से अगर मैं कहूं, तो आपके अंदर कम से कम इतनी बुद्धी तो है, क्योंकि लग इसे देख रहा है, इस वज़ा से छोटे भाई बहन इन सब के साथ सम्मंद सामन जस्ते वाले ही बनेंगे, एक आदश्मे भाव के अधिपती का चतूर्थ में आना महाभागे साली योग, लगनेश का चतूर्थ में जाना ये भी बहुत अच्छा योग, राजयोग बनाए होते हैं, नवम भाव के अधिपती के चतूर्थ में आना माता पिता के साथ सम्मंद व्यक्ति अच्छा रखना चाहता है, पर किसी न किसी वज़ा से थोड़ी बहुत घर में कला का वातावरन ये तीनो ग्रह वैट करके मिला करके बनाते हैं, चंद्रमा मेश रासी के बैठ रखना चाहिए, आप अपने पती को प्रिये होंगे, इसमें पकी बात है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, पर ये सुर्य बुद्धु सुक्र घर में कला का वातावरन और यहां पे मंगल और यहां पे शनी, ये जो है और यहां राहु और रोगभाव के अधिपती लग्र मे शुक्र के साथ मंगल ने देखा है, इस वज़े से कई बार विपती को रक्त जनित समस्या होती है, आनियमितता की समस्या होती है, और कई बार विपती को रक्त से समंदित जो भी समस्या होती है, जिसका प्रभाव कई बार चमड़ी पर भी देखा जाता है, या चेहरे पर बालों पे देखा जाता है, इस पे भी होता है, पेट साफ रखने की पूरी कोशिश करिए, शहद मिला हुआ जल अवश्य पीजिए, और जितना ज्यादा हो सके शुद्ध बोजन करने की अवश्यक्ता है, क्योंकि यहां मंगल पेट के रोगी और यहां शनी कई बार नाभी क छेत्र को परिशान करते हुए दिखे जा रहे हैं, वैसे आपकी कुणली में आयू बहुत अच्छी होगी, आपका करियर जो है, वो दशम भाव के अधिपती यहां बैठे, अपने भाव से दस घर आगे, यानि की केंदर में अच्छी बात होगी, सुभगरा होकर के चार घ आगे पीछे बैठे हैं, पर इस भाव को या दशम भाव के अधिपती को पापकरतरी लगने के कारण, दशम भाव संपूर्ण तयाप अलिभूत नहीं हो रहा है, और उस भाव के ठीक पीछे गुरु राहु और इस पे शत्रु गरही शनी की दृष्टी पढ़ जाने के का कई बार पिता से और कई बार व्यक्ति को करियर से समाज से वो उतकर्ष्टता प्रदान नहीं कर पाता है, जो करने की आवशक्ता कुंडली में या व्यक्ति के जीवन में होनी चाहिए, द्युति भाव के अधिपती का चतुर्थ में या आपने भाव से पांच घर आकर के चट्वें में बैठना, ये भी कई बार कमजोरी दिखाता है, इसके बल पे व्यक्ति का साहस थोड़ा कम होता है, हाला कि वो दूसरों से कभी भी लड़ेगा तो हारेगा नहीं, पर फिर भी उसके पास ब्याय हमेशा ही बने रहे, या ब्यायात्मा किस तोईतियां दिमाग में भी चलती रहे, धन को लेकर के भी चलता रहे, दे दे तो मिले नहीं, उतना साहस नहीं होता कि वो मांग सके, मतलब ऐसा नहीं कि वो लड़ाका, मतलब वो कमजोर है, या फिर भीरू है, ऐसा नहीं है, पर हाँ, उसके पास इतनी साहस नहीं होती कई बार कि अपना ही धन वो किसी से मांग सके ऐसा मैं कह रहा है मंगल की दिष्टी गुरु पे और गुरु मंगल का सम्मन्द एक दूसरे से केंदर का बन रहा है इसे अच्छा कहेंगे मंगल का सम्द बारहवे और बाकी और तो कोई ग्रह यहां नहीं देख रहा है मंगल बार हमें हैं, इस वज़ा से कई बार रक्तजनी समस्या भी देते हैं, हलाकि कई बार एक बात बता दूँ, तो बिर्ति दूसरों के कारण भी अपनी समस्या बढ़ाते हुए दिख रहा है, मंगल की दृष्टी यहाँ पर अच्छी नहीं है, यहाँ भी बहुत सामाने ह बहुत जादा बार अच्छी दृष्टी से नहीं देखा है, अलाकि इस कुणली के लिए मारकी होते हैं, इस कुणली में सबसे कमजोर परिणा मंगल का है, इसी वज़ा से इस्त्रियों की कुणली में दो प्रकार की कुणली का निर्माण होता है, पुरुष की कुणली को बीज कुणली कहा जाता है, और जातिकाओं की कुणली को छेत्र कुणली कहा जाता है, छेत्र कुणली में मंगल का अध्यान आवशक होता है, और बीज कुणली में शुक्र के अध्यान और गुरु के अध्यान का आवशक होना होता है, मंगल अगर जन्म कुणली में कमजो किसी भी सुभग ग्रह का कोई प्रभाव नहीं, उल्टे एक मारा का ग्रह मंगल ने गुरू को देखा है, इस वज़ा से कि व्यक्ति की कुंडली में संतती से समधित समस्या निश्यत रुप से संभव है, पंचम भाव को भी आप देखेंगे, तो तीन ग्रह और आगे मंगल, पंचम भाव को गडबड़ी और पंचम अस्तम में, इस वज़ा से संतती में समस्या हो सकती है, कुंडली मिलाना और अपने स्वास्त का संपूर्णतिया चेक कराना निश्यत रुप से आवश्यक होगा, क्योंकि आपकी कुंडली में यहाँ पे भी पंचम भाव के अधिप पती बुद्ध के साथ बैटे हैं, जो इस कुंडली के लिए अच्छे होते हैं, कमजोर यहाँ नहीं है, तो उस वज़ा से आपके अधामपत्य पे तो कोई असर नहीं देख रहा हूँ, पर थोड़ी बहुत चंचलता रहेगी और कंफ्यूजन वाले में आप खुद ही रह अगर गुरु राहु के संपर्क में हूँ, अगर गुरु पे अच्छे ग्रह की दस्टी नहीं हो, अगर गुरु कहीं अनियंत्रित हो रहे हैं, जैसे बारा में हो रहे हैं, यहाँ पे भी अस्टम में बैट रहे हैं, यहाँ पर भी गुरु का प्रभाव आपको अगर चाह तो आप खुद के ब्यापार में भी जा सकते हैं, खुद के पढ़ाने का काम भी कर सकते हैं, पार्टनर के साथ जूड़ करके कोई भी काम कर सकते हैं, आपकी कुड़ी में ब्यापार एक स्थती भी अच्छी बनी है, पर यहाँ पे जो मैं बोल रहा हूं कि गुरु राहू के संपर्क में मंगल का प्रभाव, सुकर का प्रभाव, उच्च के सुकर बने है, तो ब्यक्ति दामपत्य में आर्थिक रूप से कमजोर नहीं होता है, उसके संबंद सासुरा और इनके साथ भी कमजोर नहीं होते, बहुत अच्छे होते हैं, इसमें भी कोई गड़बड़ी पर हाँ, कई बार आप अपने ही कारण, अपने आपको ही चिंता में डालेंगे, ऐसा मैं देख रहा हूँ, ये कुंडली तुला लगन की है, जातिकाओं की कुंडली में तुला लगन, कन्या लगन, बड़ा अच्छा माना जाता है, कुंभा लगन भी अच्छा माना जाता है, ये पती को प्रेमी और प्रेम करने वाली होती है, स्वैमी पती प्रिया होती है और कभी भी आर्थिक रूप से इने कस्ट जहल लें कि आवशक्ता नहीं पड़ती है सब्तम भाव के अधिपती के ऊपर किसी सुभगरा का कोई प्रभाव नहीं है और सब्तम भाव पे बुद्ध और चंद्रमा का प्रभाव है बुद्ध इस भाव से केंद्र में है एक सुभगरा केंद्र में, इस भाव से दूसरा सुभगरा शुक्र केंद्र में और इस भाव में जो ग्रह बैठा है, चंद्रमा वो भी इस भाव से केंद्र में बैठा है, मतलब अपने भाव से, इस वज़ा से सब्तम भाव ठीक होगा, पर पापकर्तरी लगने के कारण इस भाव को कमजोरी में देख रहा हूँ, यहाँ पे भी सब्तम भाव के अधिपती सुक्र जो बैठे हैं, वो चंद्रमा के साथ बैठे हैं, तो और शनी की दिष्टी पंचम भाव पे जा रही है, यह थोड़ा ठीक नहीं है, और राहू की दिष्टी जन्म कुंडली में बुद्ध और चंद्रमा दोनों को प्रभावित कर रही है, इस कारण से हमें सामने वाले से पुछ लें, पुजा पाठ, धर्म, सास्त्र, जोतिश, आदी-आदी चीजों में और बड़े बुजरुगों की सेवा में, नशाख खुरानी में, ऐसे-ऐसे आदी इन सब चीजों में उसकी स्थ्वति कैसी है, जूठ ना बोलता हो, ब्यापार में बहुत ज ज़्यादा चपल ना हो, ऐसी स्थ्वतिया ना बने, तो ज़्यादा साउधान होने किया हो शकता है, वैसे एक बात बता दूरुएं तुछ आपकी कुर्ली में आपका अदाम पत्य बिल्कुल ठीक है, मैं उसकी गैरंटी ले सकता हूँ, आपका अदाम पती बिलकुल ठीक थोड़ा बहुत मन परिशान रहेगा आपका, आपकी कुंडली में यहाँ पे थोड़ी सीगड़ बड़ी है, पर आप पराक्रमी हो, मैनती हो, पढ़ने-पढ़ने का योग आपकी कुंडली में लगतो रहा है, वैसे पर संपूर्णतेया एक बात बता दूँ, तो मैं संपू कुंडतेया सरकारी नौकरी का योग नहीं देख रहा हूँ, अब आपको चाहिए अच्छी बात लगे या बुरा, पर ऐसा ही है, एक बात और बता दू, दशमानसा कुंडली में बुद्ध नीच के नहीं होते, गुरू अस्टम में नहीं बैठे होते, लगने-शोकर के, मै आपको लाभ की प्रापती 2024 के जून से होते देख रहा हूँ, तो अगर उस समय एक बार बल देंगे, तो आपको नौकरी मिलने की सहायता मिल जाएगी, वैसे आपकी कुंडली में पढ़ने-पढ़ाने का ही, अब आपको मैं इनकी कुंडली में योगा-योग पे चर्चा कर देता हूँ, लाभ भाव के अधिपती का चतुरूथ में आना बहुत अच्छा है, इस वज़ा से ब्यक्ति को धन आदे की स्थुतियों में लाभ मिलता है, यहाँ पे सूर्य लगन में और उच्चा विलासी हैं, उच्चे के ग्रह के सांथ बैठे हैं, इस वज़ा से यह अ शनी की दृष्टी, कई बार पैत्रक संपत्ती में विबाद का कारण भी बनेगी, वैसे मंगल के उपर और धन भाव के उपर पापक ग्रह का प्रभाव है, क्योंकि मंगल एक तो छट्वे भाव में बैठे हैं, तो व्यक्ति को साहसी और जिद्वी बनाएंगे, कर्मठ ब भाव में गुरू और राहू के कारण कई बार व्यक्ति के स्वैम के भागे में कमजोरी भी देखने को मिल रही है, इस वज़ा से एकादशी आरंब करिए, ब्रामबर, छट्रिये, वैश्य सूद्र सब को एकादशी करना चाहिए, और सब को चुटिया रखनी चाहिए, ये मृत्यों तक रखना चाहिए, कभी भी संपूर्ण बाल नहीं उतारे जाते, संपूर्ण बाल के बाद यहाँ जो बीच का शिरोविंदू है, उसे अवश्य रखना चाहिए, ब्रामबर, छट्रिये, वैश्य सूद्र सभी तिलक भी दारन कर सकते हैं, और सभी चुटिया भ यक्ति के लिए नहीं है, जैसे डॉक्टर का जो चिम्टा है और डॉक्टर की जो कैची है, वो रोगी अपने से पकड़ करके अपना ओपरेशन नहीं कर सकता, जिस तरीके से नाई, खुद की दाड़ी अपने से और बाल नहीं बना सकता, उसी तरीके से हमेशा ही ये बात स हमेशा ही उनका और उनके प्रती आदर का भाव रखना होगा। जब कभी भी कुंडली में ये बात मैं आप लोगों को भी बताऊं कि लाब भाव, धन भाव, चतुर्थ भाव, नमम भाव और पंचम भाव बहुत सठीक और अच्छे बन रहे हों तो ये व्यक्ति कितने ही तरीके से धन का अरजन कर सकता है ये कोई भी नहीं जानता उसके प व्यक्ति को अपने जीवन से भी प्रेम होता है, वो सब को एक सांथ ले करके चलना चाहता है और सब के बारे में विचार भी करता है, वो विश्व प्रसिद्ध होना चाहता है, समाज के लिए परुपकार का भाव रखता है, दयावान होता है, सहिश्णू होता है, सभी धर अगर गुरू का प्रभाव राहू में हो जाए तो उसको स्वैम भी भटकाव में रखते हैं और उसके दामपत्य को भी भटकाव में रखते हैं इस वज़े से कई बार कम्यूनिकेशन गैप होता है जैसे यहां पर नवान्स कुंडली में पंचम भाव के अधिपती नवम भाव में या नवम भाव के अधिपती के ऊपर अगर किसी सुभग्रा की अच्छी दृष्टी ना पड़ रही हो तो हमें बातचित कभी भी बंद नहीं करनी चाहिए हमेशा ही बातचित और एक दरवाजा कम से कम खुला रखने की आवशक्ता है कि आप जब कभी भी कोई मन मुटाओं वाली बात हो तो आप फिर से वहां से शुरू कर सके और अपने आपको बहुत ज़्यादा बे बज़ा की लापर वाही में रखने की कोई आवशक्ता नहीं है कई बार होता है कि हमारे सामने वो समस्या होती नहीं है पर हम उसे समझ करके या जान बुझ कर पर एक बात है कि अगर ये गुरू राहू के संपर्क में नहीं होते और गुरू की दृष्टी अगर यहां यहां के अधिपती अगर अस्तम में नहीं बैटे होते तो बहुत हर तक अच्छी बात होती पर सफलता ये यहां से मिल सकती है कि जब आपकी कुंड़ी में सब्तम कुंड़ी के लिए एक सुत्र बताया था कि D7 चार्ट के केंद्र में अगर मंगल बैठे हों तो व्यक्ति संतती का सुख अवश्य बैठता है और भोगता है इनकी कुंड़ी में भी वो योग लगा हुआ है इस वज़े से व्यक्ति को संतती अवश्य हो जाएगी पर अपन कि ग्रहों में सूर्य चंद्रमा में से चंद्रमा ठीक है वो आपको 50% का अच्छा परणाम देंगे इस कुंड़ी के लिए चंद्रमा और सूर्य महत्वपूंड होते हैं बुद्ध राजयो कारक शनी राजयो कारक शुक्र प्रथमतया दुतिया प्रथम पहले नमबर पे दूसरे नमबर पे सुक्र तीसरे नमबर पे बुद्ध चौथे नमबर पे चंद्रमा और पांचवे नमबर पे सूर्य अच्छे होते हैं मारक इस कुंडली में मंगल स्वयम और पापी भाव के रूप में गुरु बनते हैं इस वज़ा से ही वो पापा चार पहला रहे हैं और आपके जीवन में शुभलक्षणों को कमजोर दिखा रहे हैं सुरी को बल दीजे 12 नाम सुरी के जो होते हैं उनसे से प्रतेक दिन अर्ग दिया करिए एकादशी अवश्य किया करिए सुकलपक्षवाला या कृष्णपक्षवाले में से सुकलपक्षवाले में शुभलक्षवाले में सुक में वो कुछ अच्छी परणाम की स्थिती को भी लेके जा रहे हैं सुक्र आपकी कुणली में आपको अपने ऊपर ध्यान देने की बारी है उसको जितना ज़्यादा हो सके खुद को सजाईए अच्छे तरीके से रहिए सलीके से रहिए बेवाहारिक जगत में आप जितना ज़्यादा अनुभवी अपने आपको दिखाना चाहेंगे उतना ही ज़्यादा आपके लिए फायदे मन्द होगा अपने आपको बहुत ज़्यादा जो जैसा सुनना चाहता है उसके सामने वैसी ही बात करने की अवशक्ता है और आप कर सकते हैं क्योंकि तुला लगने के हैं तो बहुत ज़्यादा सत्य बोलने की बारी नहीं है बहुत ज़्यादा आपको लोगों के सामने धार्मिक दिखाने की अवशक्ता नहीं है बहुत ज़्यादा आपको दारशनिक बनाने की अवशक्ता नहीं है जैसा समाज है उसमें वैसे ढलने की अवशक्ता आपको है और वही आपको आगे भी ले जाकरके उसकी अवशक्ता भी पड़ेगी शनी राहू केतों में से शनी का बल आपके पास बहुत बढ़िया रहेगा उसकी दशा में बहुत इकिये सुक चरम सुक मिलता है और अच्छा होता है शनी की दशा आपके लिए मैं समझता हूँ कि अवस्थागत थो ठीक है तो आयू देंगे पर वो आपको निर्वैरी भी ब बुरा दोनों तरीके का परणाम दे रहे हैं क्योंकि वस्थुता वो चतुरतभाव में बैठे हैं और आपकी कुणली के लिए वो डिगरी के हिसाब से अस्थ हो रहे हैं इस वज़ए से भी कई बार वो आपके वक्तित्तों को बहुत जादा चोड़ा नहीं बनाने दे रह हैं और खुद के उपर आपको और भी जादा कह रहे हैं कि काम करने की आवशकता है सास्त्रों का द्यान करिए अपने सलेबस का द्यान और भी आवशक है राहू और केतु 25% के परणाम के साथ आपके साथ राहू थोड़ा कमजोर होगा क्योंकि गुरू के साथ हाला की हैं पर गुरू के साथ बैठे हैं इस वज़े से गुरू को भी के बार परिशान करेंगे और आपके जीवन में जो शुब लक्षन है उसके थोड़े कमजोरी पन का एसास भी कराएंगे ये आपकी कुंडली है शडबल में चंद्रमा मंगल शुक्र बहुत अच्छे बैठे हैं कुरह सारे ठीक हैं शडबल में कमजोर नहीं है ठीक है इसके बाद दामपत्य ठीक रहेगा इसकी बात इसकी मैं 100% पूरी तरीके से बात का सकता हूँ गुरू अगर केंदर में होते तो और भी अच्छी बात हो दी पर आपकी कुंडली में अगर विवाह औगरा करना हो तो दिशा के आधार पर पस्चिम उत्तर बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए अंक पांच बहुत अच्छा रहेगा वैसे नौ अंक भी अच्छा रहेगा इसके अत्रिक्त आपकी कुंडली में विवाह करना हो तो मकर मेश और मकर रासी मेश रासी कुंभ रासी और विशा की तरब भी जा सकते हैं। इसके अत्रिक्त नक्षत्र में मरगशीरा, उत्राशाढ़ा, स्त्रमड, अश्विनी और पुनरवसु और भर्नी, विशाखा ये नक्षत्र अच्छे रहेंगे। इतनी सारी बार। दिन आपके लिए शुक्रवार और शनी बार का बहुत अ दे सकते हैं। विवाह वगेरह के लिए चंद्रमा, चंद्रमा में सुक्र, शुक्र में चंद्रमा, सुर्य में शुक्र, शुक्र में सुर्य, शनी, शनी में मंगल और ये सब आपकी कुंडली में विवाह और मंगली करते के साथ साथ कुछ भी अच्छा करना हो तो आप इस कि दशा सुरी की दशा और शुक्र की दशा और शनी की दशा यह सब अच्छी रहने वाली हैं कोछ इसी तरीके से आज के कारेकम का समापन करते हैं आपके बताओं सब तो बता दिये तब तक के लिए बहुत बहुत तमस्कार